Hello world, Hatim Tekri. Guys, आज इस वीडियो में हम join method को समझेंगे कि एरे के अंदर join method किस तरीके से वर्क करता है। सो गाइस, अगर आपको ये join method समझना है तो इस वीडियो को एंड तक देखना। So without wasting time let's get started. Guys, सबसे पहले हम समझेंगे कि join method किस तरीके से वर्क करता है और उसके बाद फिर मैं आपको join method की सिंटैक्स बताऊंगा और फिर सिंटैक्स को देखने के बाद हम join method का प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन देखेंगे। So let's start with the explanation. Guys, जो फर्स्ट पॉइंट है वो है the join method returns an array as an string. मतलब कि ये join method array को स्ट्रिंग में कन्वर्ट करता है। फॉर एग्जांपल, हमारे पास एक एरे है जिसमें दो तीन वैल्यूज़ है, दो तीन एलिमेंट्स है, राइट? मतलब कि उसकी लेंथ दो, टू या थ्री है और उस ये join method उस एरे को स्ट्रिंग में कन्वर्ट करता है। फॉर एग्जांपल, हमारे पास एक एरे है जिसमें एरे की जो फर्स्ट एलिमेंट है वो है हेलो, दूसरा है वर्ल्ड और तीसरा है इट्स Hatim Tekri. अब इन तीनों को अगर जोड़ना है, मतलब कि इस एरे की वैल्यूज़ को, मतलब हमारे पास तीन वैल्यू है, इस तीन वैल्यू को एक स्ट्रिंग में कन्वर्ट करना है तो हम join method का यूज़ करेंगे और ये join method उस एरे को स्ट्रिंग में कन्वर्ट कर देगा, सिंगल स्ट्रिंग में कन्वर्ट कर देगा। तो गाइस, इसको हम प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन में देखेंगे। ओके गाइस, चलिए, the join method does not change the original array. मतलब कि ये जो join method है वो एग्जीक्यूट होता है और फिर नई जो स्ट्रिंग क्रिएट होता है उस स्ट्रिंग को रिटर्न करता है, राइट? जो मैंने आपको बताया कि join method array को स्ट्रिंग में कन्वर्ट करता है, एरे के एलिमेंट्स को ज्वाइन करके एज ए स्ट्रिंग कन्वर्ट करता है, तो वो join method स्ट्रिंग को रिटर्न करता है और जो ओरिजिनल एरे है, जिस एरे के ऊपर हमने इस join method को एग्जीक्यूट करवाया है, उसको वो चेंज नहीं करेगा। मतलब कि join method does not change the original array. Okay, अब जो थर्ड पॉइंट है वो है any separator can be specified, the default is comma. मतलब कि हम आ, कोई भी सेपरेटर डिफाइन कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल, हमें हम हमारे पास एरे है तीन एलिमेंट का और उसको हमें स्ट्रिंग में कन्वर्ट करना है। अब हर एलिमेंट के बीच में जो सेपरेटर है वो हमें अगर कुछ मेंशन करना है, फॉर एग्जांपल डैश या फिर कॉलन या फिर हैश या फिर सिंपल स्पेस, तो हम वो join method के आर्ग्यूमेंट के अंदर वो सेपरेटर को पास करेंगे और वो जो स्ट्रिंग क्रिएट होगी, जो दो एलिमेंट होगा, दो एलिमेंट के बीच में वो सेपरेटर प्लेस हो जाएगा और इस तरीके से स्ट्रिंग क्रिएट होगी। क्योंकि गाइज ये हम प्रैक्टिकल इम्प्लीमेंटेशन में देखेंगे, लेकिन यहाँ पे एक और पॉइंट है, द डिफ़ॉल्ट इज कॉमा. मतलब कि अगर हम कुछ भी मेंशन नहीं करेंगे, कुछ भी सेपरेटर join method के आर्ग्यूमेंट में मेंशन नहीं करेंगे तो वो कोमा को कंसीडर करेगा, मतलब कि वो एरे के एलिमेंट को कोमा से सेपरेट करके स्ट्रिंग को क्रिएट करेगा। ओके, चलिए गाइस अब हम join method के सिंटैक्स को देखते हैं और उसके बाद हम इसके प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन को देखेंगे। देखिए गाइस यहाँ पे हमारे पास एक फ्रूट्स एरे है जिसमें बनाना, ऑरेंज, एप्पल, मैंगो है। ओके, और फिर यहाँ पे हमने let text is equal to fruits dot join किया है, राइट। तो ये join method क्या करता है कि इस एरे को स्ट्रिंग में कन्वर्ट कर लेगा, राइट। और जो और जैसे मैंने आपको बताया जो थर्ड पॉइंट में लिखा था कि जो डिफ़ॉल्ट सेपरेटर है वो कोमा है, राइट। ये join method एरे को स्ट्रिंग में कन्वर्ट करता है विथ सम सेपरेटर। ओके, तो जो डिफ़ॉल्ट सेपरेटर है, मतलब कि अगर हम कुछ भी मेंशन नहीं करेंगे तो वो डिफ़ॉल्ट कोमा को एज ए सेपरेटर काउंट करेगा। तो यहाँ पे फ्रूट्स जो ज्वाइन के अंदर वो banana comma orange comma apple comma mango ऐसे स्ट्रिंग को क्रिएट करके इस टेक्स्ट वेरिएबल में सेव करवा देगा, राइट। अब यहाँ पे जो दूसरा एग्जांपल है, जो फ्रूट्स एरे के ऊपर हमने join method को एग्जीक्यूट करवाया है और आर्ग्यूमेंट में हमने स्पेस एंड स्पेस ऐसा स्ट्रिंग पास की है, मतलब कि ये join method के अंदर जो भी हम पैरामीटर पास कर रहे हैं वो एज ए सेपरेटर वर्क करेगा। उसका मतलब कि ये join method इस फ्रूट्स एरे को लेगा, right, banana space and space orange and apple and mango, इस तरीके से ये स्ट्रिंग को क्रिएट करेगा। यहाँ पे बीच में सेपरेटर में एंड इंसर्ट होगा, क्यों? क्योंकि हमने यहाँ पे इस join method के पैरामीटर में एंड को पास किया, मतलब कि सेपरेटर को पास किया। तो जहाँ यहाँ पे हम जो भी सेपरेटर पास करेंगे वो सेपरेटर दो एलिमेंट के बीच में प्लेस हो जाएगा और इस तरीके से पूरी स्ट्रिंग क्रिएट होगी। और गाइज अगर हम कोई सेपरेटर पास नहीं करेंगे तो बाय डिफ़ॉल्ट वो कॉमा को कंसीडर करेगा। और अगर हमें न कॉमा न कुछ स्ट्रिंग कुछ भी नहीं करना है, सिंपली एक स्पेस करना है, तो हमें ज्वाइन के अंदर पैरामीटर पास करना होगा एक स्पेस का, right, string with empty space, empty single space, तो जिससे कि वो एरे के एलिमेंट को स्ट्रिंग में कन्वर्ट कन्वर्ट कर देगा विथ स्पेस सेपरेटर। मतलब कि हमें कुछ ना कुछ तो सेपरेटर पास करना ही होगा, जो सेपरेटर दो एरे के एलिमेंट के बीच में प्लेस होगा और इस तरीके से स्ट्रिंग क्रिएट हो गई। चलिए गाइस इसका प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन देखते हैं जिससे कि आपको और ज़्यादा क्लियर होगा। यहाँ पे सबसे पहले गाइस हम इस सिंटेक्स वाले एग्जाम्पल को कॉपी करते हैं और वी एस कोड में जाके इसको पेस्ट करते हैं। ओके, अब यहाँ पे अब यहाँ पे गाइज हमारे पास एक फ्रूट्स करके एक एरे है जिसमें banana, orange, apple, mango value है, और फिर हमने फ्रूट्स डॉट ज्वाइन को एग्जीक्यूट करवाया। अब यहाँ पे हमने अभी कोई सेपरेटर पास नहीं किया है, राइट, पैरामीटर ने कुछ भी पास नहीं किया है, तो वो कोमा को एज अ सेपरेटर काउंट करेगा और वो स्ट्रिंग क्रिएट करेगा banana comma orange comma apple comma mango. Okay, चलिए control S save and console में हम आउटपुट को चेक करते हैं। कंसोल डॉट लॉग टेक्स्ट करना होगा तभी हमें कंसोल में ये स्ट्रिंग दिखाई देगी। चलिए कंट्रोल एस सेव। देखिए गाइज यहाँ पे हमें कंसोल में मिला banana comma orange comma apple comma mango, मतलब कि ये join method इस एरे के एलिमेंट को ज्वाइन करके स्ट्रिंग में क्रिएट कन्वर्ट किया विथ कोमा सेपरेटर। ओके, अब यहाँ पे हमें फॉर एग्जांपल जो दूसरा एग्जांपल जिसमें कि स्पेस एंड स्पेस ये एज अ सेपरेटर हमें यूज़ करना है, तो यहाँ पे अब ये join method इस एरे को यूज़ करेगा और सेपरेटर के अंदर इस स्पेस एंड स्पेस को प्लेस कर देगा, मतलब कि फिर स्ट्रिंग क्रिएट होगी banana and orange and apple and mango. चलिए कंट्रोल एस सेव। देखिए guys banana and orange and apple and mango. Okay guys, तो इस तरीके से गाइस join method को यूज करके हम एरे को सिंगल स्ट्रिंग में कन्वर्ट कर सकते हैं। ओके, अब गाइस रिक्वायरमेंट ये है कि हमें कोई सेपरेटर कोई सेपरेटर रखना ही नहीं है, सिंपल हमें एक स्पेस को सेपरेटर रखना है, तो स्पेस भी एक सेपरेटर है, राइट। तो यहाँ पे उस, उस स्पेस स्पेस सेपरेटर क्रिएट करने के लिए हम सिंपली स्ट्रिंग को क्रिएट करेंगे, एम्प्टी स्ट्रिंग, उसमें एक एम्प्टी स्पेस को रख देंगे। ये हमारे पास एक एम्प्टी स्पेस आ गई, बराबर। तो इस एम्प्टी स्पेस वाली स्ट्रिंग को हम join पैरामीटर के join के पैरामीटर में या join के आर्ग्यूमेंट में पास कर लेंगे एज अ सेपरेटर। चलिए कंट्रोल एस सेव। देखिए गाइस अब जो स्ट्रिंग क्रिएट हुई वो है banana, orange, apple and mango with space separator, मतलब कि सिंपल एक स्पेस है दो एलिमेंट के बीच में। ओके, सो गाइस इस तरीके से हम join method को यूज़ करते हैं एरे की एलिमेंट को सिंगल स्ट्रिंग में कन्वर्ट करने के लिए। ये बहुत ही यूज़फुल मेथड है क्योंकि ये कब यूज़ में आता है, जब हमारे पास एरे ऑफ ऑब्जेक्ट है जिसमें एक प्रॉपर्टी है फॉर एग्जांपल आईडी करके, और हमें एपीआई के अंदर या किसी भी पैरामीटर में आईडीज़ की कोमा सेपरेटेड वैल्यूज़ पास करनी है, तो हम इस join method को यूज़ करते हैं उस एरे ऑफ ऑब्जेक्ट में से उस आईडी को निकाल के उसकी single string comma separated string create करके हम पैरामीटर में पास करते हैं।
तो अलग अलग यूज़ केस में हम join method को यूज़ करते हैं। गाइज ये जो मेथड्स है एरे के मेथड्स वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। गाइज अगर आपको दूसरे एरे के जो मेथड्स है वो समझना है तो मैंने Array Methods in JavaScript की एक प्लेलिस्ट क्रिएट की है। उस प्लेलिस्ट की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है। उस प्लेलिस्ट में मैंने JavaScript एरे के सारे मेथड्स को कवर किए हैं, जिससे कि आपको एक ही प्लेलिस्ट में आपको सारे मेथड मिल जाएंगे और आप एक ही जगह से सारे मेथड को स्टडी कर पाओगे। Okay guys, so I see you in the next one.